Please take a moment to subscribe by pressing the bell icon on the YouTube app to never miss another update from Bali to box. 15 अगस 2018 में जौन अब्राहम की फिल्म सत्यमेव जयते रिलीज हुई थी और इस फिल्म के साथ ही इस हौट हंक ने पेट्रियोटिक फिल्म में एक बार फिर अपना कदम बढ़ा दिया है पर मानों के बाद जौन की ये फिल्म भी काफी दमदार रही और अब इस फिल्म की रिलीज के ठीक एक साल बाद जौन ने एक बार फिर निखिल अडवानी के साथ हाथ मिलाया है और इस बार भी वो 15 अउगस्ट को बड़े पर च्छा जाएंगे जौन एब्राहम और निखिल अडवानी की एक कोलाबरेशन एक रियल लाइफ स्टॉरी है जिसका नाम है बटला हाउस इस फिल्म में बरसो पहले हुए डेली पुलिस और आतंगवादियों के बीच के इंकाउंटर की सच्चाई बया की जाएगी पिछले कई दिनों से इस फिल्म के मेकर्स, नई पोस्टर्स और स्टिल्स शेयर करके हमें इंप्रेस कर रहे हैं और अब फाइनली फैन्स की कुरियोसिटी को जगाते हुए उन्होंने अपनी फिल्म का ट्रेलर भी अनवेल कर ही दिया माई माई संजीव कुमार यादव के रोल में जॉन एब्राहम काफी कन्विंसिंग लग रहे हैं और ट्रेलर में सूपर थटी की लीडिंग लेडी मृनाल ठाकुर की मौजूदगी से फिल्म में चार चांद लग ही गए अब इस इंप्रेसिव ट्रेलर को देखने के बाद हम सब तो पतला हाउस की रिलीज का बेस्तबरी से इंतजार कर रहे हैं है ना